DEFENCE OFFICERS ACADEMY ने काफ़ी बच्चे बैक टू बैक RIMC में दिए। काफ़ी स्टूडेंट्स हमसे पूछते हैं कि सर क्या स्ट्रैटेजी रहती है, आप किस तरीके से बच्चों को ग्रूम करते हैं, कैसे उनकी तैयारी करवाते हैं। आइए उसी का निचोड़ मैं आज आपके सामने लेकर आया हूं। चार महीने बचे हुए हैं इस बार के अटेम्प्ट के लिए और इन चार महीने में क्या स्ट्रेटेजी आपको फॉलो करनी है, आइए उसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले सिलेबस के ऊपर बात कर लेते हैं। सिलेबस के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो मैं ज़रूर लाऊंगा, कमेंट करके आप बताइएगा अगर आपको वीडियो चाहिए तो। सिलेबस को स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। इंग्लिश, मैथ्स और जीके तीनों का स्पेसिफिक सिलेबस को प्रॉपरली स्टडी करना है। इंग्लिश में मैंने दो स्टार्स लगाए because it is the most important. सबसे ज़्यादा बच्चे फेल इंग्लिश के एग्जाम में होते हैं, तो इंग्लिश का सिलेबस देखना और ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मैं स्पेसिफिक इंग्लिश की बात करूं तो इंग्लिश में किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, तो लास्ट सेवन इयर्स के पेपर्स भी आपको फॉलो करने हैं ताकि आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस के बारे में भी पता चले। उसके बाद सेम गोज फॉर मैथ्स और same goes for GK. The type of questions जो आपके एग्जाम में आते हैं उनको स्टडी करना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एक एक करके आप अपना टॉपिक पूरा करेंगे, बेसिक से स्टार्ट करेंगे। आई होप कि आप कहीं ना कहीं से गाइडेंस ले रहे होंगे, तो आप एक बार पूरा सिलेबस पूरा करेंगे। सिलेबस पूरा करने के साथ साथ साइमल्टेनियसली आप लास्ट सेवन इयर्स के पेपर्स को सॉल्व करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन topic wise. This is very important कि आपको जो लास्ट सेवन इयर्स के पेपर सॉल्व करने हैं वो आपको टॉपिक वाइज सॉल्व करने हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने अगर परसेंटेज का चैप्टर किया है तो आप पहले परसेंटेज के सारे लास्ट सेवन इयर्स के क्वेश्चंस करेंगे, और जब आप क्वेश्चंस करेंगे तो डेफिनेटली डाउट्स भी जनरेट होंगे, और जब आप वो डाउट्स पूछेंगे अपने गाइड से, अपने टीचर से, तो आपकी ग्रोथ होगी। अदरवाइज भूल जाइए, RIMC का एग्जाम आप क्वालिफाई भी नहीं कर पाएंगे अगर आप फॉलोअप नहीं करेंगे। फॉलोअप इज वेरी इंपॉर्टेंट। अभी बात करूंगा फॉलोअप के बारे में। तो परसेंटेज आपने टॉपिक कर लिया, लास्ट सेवन इयर्स के पेपर्स कर लिए, उसी तरीके से इंग्लिश में आपने सपोज टेंसेस कर लिए, टेंसेस के जितने क्वेश्चंस हैं वो आपने सारे कर लिए। Writing section, letters to the editor के जितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, फ्रेजेस बेस्ड कॉम्पोजिशन जितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे आपके एक प्रॉपर नोट्स बनते जाएंगे सेग्रीगेट। जीके में क्या करेंगे बच्चे पूछते हैं, जीके में आप सिर्फ स्टैटिक जीके पे फोकस करेंगे, करंट अफेयर्स के नोट्स नहीं बनाएंगे। करंट अफेयर्स के कटिंग एज हम आपको प्रोवाइड करेंगे, do not worry about it. Follow up बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने कहा जब आप लास्ट सेवन इयर्स के पेपर सॉल्व करेंगे उस वक्त बहुत सारे डाउट्स आएंगे, और जो बच्चा फॉलोअप नहीं करेगा, डाउट्स को वहीं छोड़ेगा, उसका RIMC क्वालिफाई नहीं होने जाता। ये मुंह में कह रहा हूं आपके, मैं ध्यान देना इस बात को। फॉलोअप करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे पास यहाँ बच्चे ऑफलाइन जो आते हैं फाउंडेशन कोर्स के लिए, उनको हम लास्ट टेन ईयर्स के पेपर सॉल्व करवाते हैं और वो एक एक डाउट्स हमसे पूछते हैं, तभी रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। Okay, so follow up is very important. तो जब आप लास्ट सेवन ईयर्स के पेपर सॉल्व करोगे आपको डाउट्स आएंगे, जो भी आपका गाइड है आप उनसे डाउट्स पूछ सकते हैं या आप कमेंट्स में भी अपने डाउट्स भेज सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर भी हमारे मेंशन्ड है नीचे, आप उनमें भी हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो follow up is very important in every subject. Follow up से आपकी ग्रोथ होगी, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी होगी।
At the end time table क्या रहने वाला है आपका, टाइम टेबल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कितना टाइम आपको देना है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले मैं आपसे कहूँगा four to six, four to six का टाइम मैंने आप लोगों के लिए बनाऊंगा। Four hours are very important. अगर आपने चार घंटे RIMC को दे दिए तो RIMC में आपकी जीत निश्चित है, आपका फतेह पक्का है। चार से छः मॉर्निंग का टाइम बता रहा हूं मैं आपको। इस वक्त जो भी आपके वीक सब्जेक्ट्स हैं उन पर फोकस करें, उनका रिवीजन करें। डाउट्स हों तो डाउट्स आप व्हाट्सएप में हमें भेजें। इवनिंग चार से छः रिवीजन भी आप कर सकते हैं और लास्ट सेवन इयर्स के पेपर्स भी आप कर सकते हैं। ओके, इस तरीके का रूटीन आपका होना चाहिए। सुबह चार से छः मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सुबह का टाइम सबसे बेस्ट टाइम होता है स्टडी का। मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स जो सुबह पढ़ते हैं एग्जाम उन्हीं का क्वालिफाई होता है। Let me make it very clear, मैं फ्रैंकली बात कर रहा हूं आपसे, मैं बताना चाहता हूं जो जो बच्चे अभी तक निकले हैं सब सुबह उठने वाले निकले। दूसरी चीज़, चार ही घंटे क्यों दिए क्योंकि स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स मैक्सिमम है यहाँ पर जो अभी आप हमें देख रहे होंगे। सुबह छः बजे से दिन के दो बजे तक बच्चे स्कूल में होते हैं, उसके बाद they do lunch और थोड़ा सा रेस्ट का भी टाइम होता है। प्लीज़ बाकी चीज़ें अवॉइड कीजिएगा, स्पोर्ट्स एक्टिविटी को का टाइम थोड़ा सा रिड्यूस कर लेना। शाम को चार से छः भी आपको स्टडी करनी है जिसमें आप रिवीजन भी करेंगे और, और क्वेश्चंस लास्ट सेवन इयर्स पेपर्स के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो ये चार घंटे तो आपको करना ही करना है मिनिमम। उसके अलावा रात को सोते वक्त फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स या maximum half an hour thirty minutes में लिखूंगा, एक नोवेल ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ये आपकी इंग्लिश भी इंप्रूव करेगा और राइटिंग सेक्शन के लिए आपके अंदर क्रिएटिविटी भी ज़रूर लाएगा। और वो भी एपीजे अब्दुल कलाम का राइट के ऊपर आप कोई सी भी बुक पढ़ सकते हैं, like Ignited Minds and Wings of Fire. Okay, तो ये आपको रूटीन फॉलो करना है। इन अ नटशेल हमने बात करी सिलेबस की, आप सिलेबस को प्रॉपरली स्टडी करेंगे। सिलेबस जब आप स्टडी करेंगे, उसको जब आप पढ़ेंगे, उसको जब आप कंप्लीट करेंगे, उसके accordingly simultaneously last seven years papers भी सॉल्व करेंगे। वहां पर डाउट्स आएंगे तो आप जिसके गाइडेंस में पढ़ रहे हैं फॉलोअप करना बहुत इंपॉर्टेंट है, डाउट्स पूछना बहुत इंपॉर्टेंट है अपना। वहीं से आपकी ग्रोथ होगी, वहीं से क्लैरिटी आएगी, वहीं से कॉन्फिडेंस आएगा। एंड लास्ट में आप एक प्रॉपर टाइम टेबल को, रूटीन को फॉलो करेंगे। ऐसा नहीं कि एक दिन जोश आ गया और एक दिन आपने दस घंटे पढ़ लिए, बारह घंटे पढ़ लिए, इससे रिजल्ट नहीं आने वाला। कंसिस्टेंसी चाहिए। Let me make it very clear, जितने बच्चे निकले हैं कंसिस्टेंसी उनके अंदर थी, वही आपके अंदर होनी चाहिए। सुबह उठना बहुत ज़रूरी है, रात को दस बजे सो जाइए। सुबह चार से छः पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। चार से छः की टाइमिंग इसलिए मैंने रखी है आप लोगों के लिए क्योंकि उसके बाद आप स्कूल जाते हैं, स्कूल के बाद फिर आप घर आते हैं दो तीन बजे तक, फिर से आपको एक घंटे का रेस्ट मिल जाएगा। उसके बाद शाम को चार से छः भी आप पढ़ाई करिए, प्रॉपरली फॉलोअप करें, डाउट्स पूछें, इस टाइम टेबल को फॉलो करें, सिलेबस को फॉलो करें and definitely will qualify the RIMC exam. My best wishes are with you, all the best, जय हिंद।